नमस्कार मैं शबीना टीचर और आज बच्चों की दुनिया में मैं लेकर आई हूँ एक ऐसी कहानी जिसका अन्ता आपको बताएगा कि आलसी और लालज का क्या अन्त होता है एक आदमी था बहुत ही आलसी खोर उसको कोई काम करना अच्छा नहीं लगता था साथ ही उसको लालज भी बहुत था वो कोई काम नहीं करता था उसकी एक छोटी सी दुकान थी वो दुकान कभी खोलता था कभी नहीं खोलता था इसलिए उसकी कमाई भी नहीं होती थी उसकी क कुछ मिलता रहे एक बार वो घर पहुचा एक कहीं से मुर्गी उड़ती हुई आई और मुर्गी उसके घर में आकर बेट गई उसने सोचा आज भगवान ने मेरी सुन ली है अब आज मैं मुर्गी की दावत कर लूँगा फिर उसने सुचा क्यों ना इस मुर्गी को आज रात रहने देता हूं कल सुबह देखूंगा उसने मुर्गी को एक टोकरी के अंदर बंद कर दिया वह सुबह जागा जाके वह बड़ा खुश हुआ कि आज सुबहें मुर्गी की दावत करूंगा जैसी उसने टोकरी हटाई उसने किया देखा कि मुर्गी ने एक अंड़ा दिया था जो कि सोने का था वह बड़ा खुश हुआ उसने लिया अंड़ा और सुनार के पास गया उसको दिखवाया सुनाने का हाँ ये तो असली सोना है अब नाई बड़ा खुश हुआ कि हां तो इसे केते हैं भागी भागी चलकर उसके घर तक आया था क्यों नाई का उसका वेक्ति का कोई काम उसको पसंद आया होगा अब वो अपनी दुकान खोलता नहीं था घर पर सारा दिन बेठा रहता था रोज एक अ पामान खरीने लगा और वो एक अच्छे और रईस आद्मी की तरह अपना जीवन बिताने लगा अब जो इनसान रहता है वो अपनी आदत और सोच कभी नहीं बतलता इतने सब के बाद भी उसके मन में ये लालस्ता कि कब तक में रोज एक एक अगंडे का इंतजार करूं क् सुबा में मुर्गी को मार डालू उसके पेट में जितने भी सारे अण्डे हैं में एक साथ बहार निकाल लू और सारे अंडे बेच के और रही सोचाऊंगा और लफपती ओचाऊंगा उसने ये सोचा और दूसरे दिन अच्छी तेज चुरी लाया और उसने मुर्गी को का लाटप सारा खून बहाया और अंडा उसने 1 नपाया अब उसके रोसो के परस्ताने से भी क्या हासिर होना था मुआ पाशानी नहीं थी उह जो सोने का अटादा देती थी इसी तरह होता है जिस तरह इस आदमी ने अपनी सोने का अंड़ा देने वाली मुर्गी को काट लिया इसलिए बच्चों कभी भी कोई शार्ट कर रास्ता नहीं अपनाना चाहिए हमेशा मेहनत करना चाहिए और आलस सी को अपने से हमेशा दूर रखना चाहिए मैं फिर हाजिर होती हूँ एक नई कहानी के साथ तब तक मुझे आग्या दीजिए नमशकार